हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका एक बार फिर से आपके ही अपने यूट्यूब चैनल garden work में। तो आज जिस टॉपिक पे वीडियो है वो है खाद बनाने पे, और वो भी कैसी खाद जो आपके किचन में वेस्ट मटेरियल बनता है, निकलता है ना, छिलके वगैरह, उसकी खाद बनाते हैं हम। तो हम उसकी खाद कैसे बनाते हैं आज हम इस वीडियो में वही जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। और हाँ, वीडियो को स्किप करे हुए पूरा देखेंगे तब आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा। ऐसे आपको देखने में बहुत आसान लग रहा होगा कि ये बहुत आसानी से बस इसको डाल देना है और बन जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर आप ऐसे यूं ही डाल देंगे तो बहुत बदबू आएगी और नहीं बनेगा। तो आप पूरा प्रोसेस जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखिए बिना स्किप किए हुए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना है, जो किचन का वेस्ट मटेरियल होता है उसमें आप कुछ भी डाल सकते हैं, किसी भी चीज़ के छिलके, प्याज के, और ये देख रहे हैं आप ना, बस नींबू के छिलके नहीं डालने हैं आपको। और ये देखिए मटर के हैं, पालक का, मतलब कुछ भी आप हो, कुछ भी आलू के छिलके, कुछ भी, कोई भी छिलके आप डाल सकते हैं। बस इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको नॉनवेज नहीं डालना है, कोई बेकरी का आइटम नहीं डालना है, जैसे केक, पेस्ट्री, पॉलीथीन नहीं डालनी है, ये सब चीज़ें नहीं डालनी है। आपको जो ऐसे ग्रीन ग्रीन दिखेगा ना, ऐसे सारे छिलके जो वेस्ट निकलते हैं किचन में, हमें वही डालना है। अच्छा, इसको बनाने का तरीका क्या है अब हम ये जान लेते हैं। ये इसको बनाने के लिए हमें एक मिट्टी का पॉट लेना है। मिट्टी के पॉट में ही बनेगा ये, तो स्मेल नहीं आएगी। अगर आप प्लास्टिक के पॉट में आजमाएंगे तो उसमें स्मेल आएगी और आपका जो है वो compost बहुत लेट बनेगा। तो इसलिए आप इस इसको बनाने के लिए हमेशा जो मिट्टी होती है, मिट्टी के पॉट का ही यूज़ करें। मिट्टी के पॉट में आपको एक लेयर बिछा देनी है, लगभग दो इंच तक जो है कोई खाद या मिट्टी की नॉर्मल। उसके बाद फिर आपको सूखी पत्तियाँ या फिर आपको जो है पेपर लेना है, न्यूज़पेपर फाड़ के रख लेना है। तीसरी लेयर आपको फिर ये जो हमारा वेस्ट मटेरियल है इसका हमें डालना है। और चौथी लेयर फिर जो है हमें जैसे कि घास वगैरह है, कुछ है हरी घास भी आप डाल सकते हैं लॉन की, कुछ भी डाल दीजिए। फिर से हम इसको डालेंगे और फिर थोड़ी सी मिट्टी डालेंगे। लास्ट में फिर से हम एकदम जब पूरा ये भर जाएगा जितना आपका मटेरियल है, उसके बाद जैसे मैंने लास्ट एकदम शुरू में मिट्टी डलवाई थी, आप फिर एक बार लास्ट में मिट्टी डाल दीजिए और इसको किसी भी गार्डन में कॉर्नर में एक महीने के लिए रख दीजिए। और ठंडी में इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, लगभग 45 दिन का, और गर्मी और बरसात में ये 30 दिनों में आपकी खाद बन के तैयार हो जाएगी। तो बल आप लोग कमेंट करके बताइए कि कैसे लगी आपको जानकारी, और ऐसे खाद बनाइए। मैंने आपको पूरा अभी उस तरह नहीं शो किया, एक वीडियो मैं और लेके आऊँगी जिसे मैं आपको बनाते हुए दिखाऊंगी। ये मेरा वीडियो ऐसे है ओरल, तो आप एक बार बना के देखिए, अगर नहीं बनेगी तो मैं आपको जो है खुद से बना के दिखाऊंगी, एक नया वीडियो लेके आऊँगी। तो पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बने रहिए वीडियो पे और नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए। मैं फिर जल्दी ही आपके लिए खाद बना के, खाद बनाने का पूरा प्रोसेस लेके आऊँगी। थैंक यू पूरा वीडियो देखने के लिए।